Hey dosto, आपका स्वागत है आज की fresh video में। आज मैं आपको सिखाऊंगा किस तरह से आप WordPress में widget का जो टाइटल होता है इसको आप किस तरह से हाइड कर सकते हो without any plugin. तो ये सब के बारे में जानने के लिए वीडियो देखते रहिए। तो जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया इस तरह से आपके सिंगल पोस्ट के अंदर जो साइड बार शो होता है यहाँ पर आपको देखा देगा ये जो साइड बार है इसके अंदर जितने भी जो आप widget यूज़ करते हो इसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट इसका टाइटल आता है। आप इसे ऐसे ही डायरेक्टली रिमूव नहीं कर सकते। अगर आप सिंपल आपके डैशबोर्ड में जाकर इसके बाद अपीयरेंस widget में जाकर यहाँ से आप इसका जो टाइटल है इसको रिमूव करने की कोशिश करोगे, इसके बाद इसको हम इसके बाद इसको हम सेव करते हैं तो यहाँ पर रिफ्रेश करके हम चेक करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर इसका टाइटल आ जाएगा। इसको हम डायरेक्टली रिमूव नहीं कर सकते। तो इसको रिमूव करने के लिए WordPress के अंदर काफ़ी सारे plugin अवेलेबल हैं। Plugin की मदद से आप इसका टाइटल रिमूव कर सकते हो। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप without plugin इसका जो टाइटल है इसको रिमूव कर सकते हो। इस प्रकार के छोटे से काम के लिए आपके WordPress वेबसाइट के अंदर सेपरेटली आपको plugin ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। तो किस तरह से आप कर सकते हो, आपके पास दो रास्ते हैं। सबसे पहले तो आप पीएचपी का कोड एडिट करके इसको रिमूव कर सकते हो। ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, इस केस में आपको पता होना चाहिए कि कौन से कोड से क्या होता है, वरना अगर आपको नहीं पता है तो आपका वेबसाइट ब्रेक हो सकता है। तो मैं आपको सिंपल वे बताता हूँ, दूसरा वे यूजिंग सीएसएस। तो किस तरह से, जैसे कि यहाँ पर ये सिंगल पोस्ट के अंदर कैटेगरी का widget है, इसका टाइटल हमें परमानेंटली हाइड करना है। सिंपल आपको करना क्या है, जो भी आपका widget है इसके टाइटल के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है, इसके बाद इंस्पेक्ट एलिमेंट करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको इसका क्लास चेक करना है कि जो भी पर्टिकुलर आपका जो टाइटल है widget का, इसका क्लास कौन सा है। जैसे कि यहाँ पर आपको देखा जाएगा जो एच के अंदर ये हमारा widget है, इसका क्लास है Widget Title. सिंपल हम क्या करेंगे, इसको कॉपी करेंगे, इसके बाद इसको क्लोज करेंगे। अब हम क्या करेंगे, सीएसएस की मदद से ये जो टाइटल है इसको परमानेंटली हाइड कर देंगे। किस तरह से, सिंपल आपको जाना है आपके डैशबोर्ड में, इसके बाद अपीयरेंस में सिंपल कस्टमाइजेशन के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एडिशनल सीएसएस के ऊपर क्लिक करना है। आपको यहाँ पर सिंपल सी जो सीएसएस ऐड करना है। तो जैसे कि हमने क्लास कॉपी किया था तो यहाँ पर आपको डॉट लिखना होगा, इसके बाद आपका क्लास यानी कि Widget Title, इसके बाद आपको आपके क्लास के अंदर लिखना है डिस्प्ले, इसके बाद जेम और आपको लिखना है नन, और सिंपल इसको आप यहाँ पर एंड कर दीजिए। इसके बाद इसको पब्लिश कर दीजिए। तो सिंपल इतना आप कोड लिखोगे तो आपके साइट के अंदर जितने भी जो widget होंगे इसका टाइटल ऑटोमेटिकली हाइड हो जाएगा। सिंपल हम यहाँ सिंपल यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको रिफ्रेश करते हैं।
जैसे हम रिफ्रेश करेंगे तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि आपके विडजेट के अंदर से आपका टाइटल परमानेंटली हाइड हो चुका है without any plugin. तो ये सबसे सिंपल वे है जिसके मदद से आप अपने सिंगल पोस्ट के अंदर जितने भी जो आपने विडजेट यूज़ किए हैं इसका टाइटल आप हाइड कर सकते हो। मेरे पास जितने भी ब्लॉग है इसके अंदर जितने भी विडजेट यूज़ करता हूँ इसके टाइटल में हाइड करके रखता हूँ, क्योंकि ये आपको एक अलग लुक देता है। जैसे कि हमारा दूसरा ब्लॉग है ब्लॉगिंग गाइडेंस डॉट कॉम, इसके बाद सिंपल मैं इसका सिंगल पोस्ट ओपन करता हूँ तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि इसके अंदर भी मैंने इसका जो विडजेट का टाइटल है इसको हाइड करके रखा है। तो ये कुछ आपको अलग लुक देता है। तो इस तरह से आप सिंपल वे से आपके WordPress के विडजेट का टाइटल हाइड कर सकते हो। I hope कि दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, साथों साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे हेल्पफुल वीडियो मिलते रहे। Thank you for watching this video.